प्यारे भाईयों, मैं रामपराट बाज चनल से बोलता हूँ, ये रामपराट बाज चनल दीरून डिस्क्रिट की रामपराट सहर में लोकेटेड है, हमारा बाज में बहुत किसम की बाज सहर, जैसे सांथ कनियो रहे, मॉंग पेला किट है, ये रिस्क्रिट कनियो रहे, पाइन अपिल कनियो रहे, कॉक्टेल है, इसके बाज फींच है, बिंगली फींच है, बहुत किसम की लाबबाड है, लेकिन हम आज आपको जाभा की बारे में कुछ बात करना चाहता हूँ, मेरा फार में दीश्ठो जाभा बाड है, इसका जो मटकी है, वो आप देख सकते हैं, ये जाभा बाड बहुत अच्छे, और देखने में खुबसूरत होते हैं, इसके जो चूँच देखिए न, जो रेट कलाते होते हैं, साइड में सफेद दाग होते हैं, और इसके पूंच जरत काला, किसी का हुआइट, किसी का फॉन, किसी का सिल्वार होते हैं, जाभा चार किसिम के होते हैं, जेनरली चार किसिम के होते हैं, इसमें एक टो ब्लैक हैं, एक टो होता है जो हुआइट होते हैं, हॉइट का दो कि आपना जाए होती है, नेखना में गला का है. फिर फिर इक सिल्वाल कला का हुता है, लेकिन मेरा पास सिल्वारा और रोंपालत ज्यादा नहीं है, ब्लाक ज्यादा है. तर इस सल मोसम बहुत अच्छा नहीं है, और कभिगढ़ी कभिढ़ी तन् 15 मोसम में हमीडेटी टेम्परेचर सब दुसा करते हैं, इसलिए बाज का प्रग्रेस बहुत मुश्किल है। इसके दिए ठीक से मेडिसिल और फूट प्रोवाइड करना पड़ता है। आप देख सकते हैं इस साल जाभा की एक मच्की में छैठो बच्चा निकला है। बहुत अच्छा तंदोस्त है। देखिए इस मच्की में तीठो बच्चा है और येक एक ले हैं। और इस मच्की में पांश्ठो बच्चा है। जो बहुत सारे अच्छे हैं और तंदोस्त भी हैं। इसलिए इस साल मेरे भामयवेर का जाभा का पोड़क्शन बहुत बहुत अच्छे है। इससे पहले जाभा का बच्चे निकले तो वो कुछ बेज दिया। और जाभा का नए बच्चे बहुत तंदोस्त है। देखिए। बहुत सारे अच्छे बाज है। जाभा का कीमत इसके कलार और इस्पिसिस की होते हुए इसका दाम यान कीमत हजार बड़ा से धाया जार तक होता है। जो रेलाई वाइट होते हैं ब्लैक का बड़ा तेरा चोदा पुनवासा होते हैं। और फ़न का भी होता है पुनवासा सोला से लिए। जाभा बड एक्चुली मलेशिया का है वहाँ जो प्यादी लैंड है ना धान की खित वहाँ बहुत लोग खाक खाके नस्थ कर देते हैं। इसके वहाँ के लोग इससे पसंद नहीं करता है। लेकिन इंडिया में इस जाभा का बहुत कदर है। इसके मिलंकोली एंड स्वीट वाइस ट्वीटरिंग हम लोग को बहुत पसंद आता है। इसमें रिखे ये सेमी आडल्स हो गये हैं। इसको हम अगले साल के लिए जाखेंगे हम नया अपहरी बनाएंगे एक्टोर। इसमें रिखेंगे कोलोनी मनाएंगे। और कुछ किसी को लेना है तो हम दे देंगे। बच्चा निकलते ही हैं। जो बच्चा निकलते हैं ये तो पांचा जनलते हैं जारा। चोड़ा पन रहता हैं। फिर भी उहां है। और भी होगा। इसलिए आप जाभा पल सकते हैं। जाभा बहुत खुबशुरत पहंची है। इसका कोई ख्याल आखे इसकी टेंपरेचर के बाड़े में। टेंपरेचर जो होते हैं वही इसका मुश्किलते हैं। जो ठंड हवा है वो नान लगना पाए। इसका गर्मी मेंटेन करना पड़ेगा। इसके लिए घर में बाग लेना पड़ेगा। यह देखिए मेरा यह एक रही ओर है। मेरा और भी कामड़ा है जो हां बहुत सरे बाड़ेते हैं। इसके बाड़े में अपको जानता नहीं। कुछ दिन बाद देंगे। लेकिन आज हमने जाभा की बाड़े में अपको प्रोष्ट किया। यह देखिए था। बहुत अच्छे सुंदर कलार। यह बीजीफुल बाड़े। मेरा भी संकोनियर है। इसके बाड़े में आपको बाद में वीडियो में डालेंगे। इसके बाड़े में आपको जानकरी बाद में देंगे। यह हमारा एरियार में बाड़ पालने का सौत लोग आहिस्ता हिस्ता बढ़ रहा है। यह बाड़ पालने करी ती रिवज नहीं है। आहिस आहिस ते बाड़ रहे हैं। लेकिन हमारा वेस्पेंगर में जो ज्यादा तर्फ बाड़ पालते हैं। यह मेर्नेपुरे, चलिस परगना, हावरा, हुगली, कलकत्ता, बर्धमान के साइट, और नदिया, मुष्रबाद की कुछ एलादे में। तो प्रेंग्स हम आपको जावा की बाड़े में कुछ जानकरी दिया। इसकी बाड़े में और कुछ आपको जानना हैं। तो हमको कमेंट बक्स में लिख सकते हैं। इसलिए फ्रें एजावा की जो वीडियों डाले हैं। आपको थोड़ा सब्या चलाजे तो हमरे चैनल को साथ आपको जीएगा। कमेंटरी का लाइप किजिएगा। और शेयार किजिएगा। आपको को फीर भी हम हमरे चैनल अपरणबाद से धन्नबाद देता हूं। ये वीडियो वाच करने के लिए और एक बड़ धन्नबाद। थैंक यू।